हाय एवरीवन, आज के वीडियो में हम मेडिटेशन से रिलेटेड कुछ बात करने वाले हैं और आज के वीडियो का आइडिया मुझे किसी से बात करके आया। मेरे एक परिचित के मित्र हैं, उनसे जब फ़ोन पर बात चल रही थी मेडिटेशन और कैसे काम करता है, क्यों करता है, उससे रिलेटेड बात चल रही थी, मेरे दिमाग में आइडिया आया कि क्यों ना मैं अपने यूट्यूब के जो व्यूअर्स हैं उनको भी इस बारे में बताऊँ। देखिए, सबसे इम्पॉर्टेंट बात तो एक कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए कि मेडिटेशन और भगवान, रिलीजन, स्पिरिचुअलिज्म, ये सारी चीज़ें ना थोड़ी अलग हैं, ठीक है। मेडिटेशन का मतलब क्या होता है? मेडिटेशन का मतलब होता है कि आपके मन में, आपके दिमाग में जो विचार चल रहे हैं उनको समझना, और यदि हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊं तो आपके दिमाग में जो विचार चल रहे हैं वो कैसे आपकी बॉडी को प्रभावित कर रहे हैं, उस चीज़ को समझना और फिर उसको ठीक करना, ये मेडिटेशन का मेन टारगेट होता है, ठीक है। कि लोग आपको बोलेंगे कि मेडिटेशन करने से आपको ये पावर आ जाती है, वो पावर आ जाती है, वो एक डिफरेंट चीज़ है, वो कम्प्लीटली डिफरेंट है। लेकिन मैं जब आपको मेडिटेशन करने के लिए एडवाइस देती हूँ, क्योंकि मैं हर पेशेंट को एडवाइस देती हूँ, कोई भी व्यक्ति हो, चाहे वो आ, किसी भी प्रकार की बीमारी का हो, घुटने के दर्द का हो, सिर दर्द का हो, बीपी का हो, थायराइड का हो, उन सभी बीमारियों में मेरा मेडिटेशन तो बिल्कुल कंपलसरी होता ही है। तो ये क्यों कंपलसरी होता है, उस चीज़ को चलो मैं आपके साथ में थोड़ा सा एक्सप्लेन करने का प्रयास करूँगी। देखिए क्या होता है, हमारा जो दिमाग है ना, हम जो समाज में यहाँ पर रह रहे हैं तो यहाँ पर असलियत में तो लड़ाई झगड़े वगैरह बहुत कम होते हैं, है ना। छोटे मोटे लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, पर आप ऐसा सोचो कि किसी ने आपको मार दिया, खून कर दिया, ये सारी चीज़ें तो ठीक है, मतलब किसी की ज़िंदगी में एक आध बार ही ऐसी चीज़ें होती हैं कि किसी सीरियस झगड़ा होता है, अदरवाइज़ पूरे दिन भर छोटे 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 झगड़े होते रहते हैं। अब हमारे दिमाग का क्या है कि जब आप किसी के साथ झगड़ा करते हो या कोई आपको डांटता है, फॉर एग्ज़ाम्पल आप ऑफिस में काम कर रहे हो, आपके बॉस ने आपको डांट दिया, ठीक है, किसी चीज़ के लेकर आपको डांट दिया, तो जब आपने उस उस व्यक्ति ने आपको डांटा, उस वक्त आपके दिमाग के अंदर वही सारी चीज़ें होती हैं जो कि यदि आप जंगल में हो और आपको शेर दिखाई दे जाए तो उस समय पर आपके साथ होंगी। अगर आप जंगल में हो, आपको कोई खतरनाक जानवर दिखाई दे जाए तो उस समय पर क्या होगा? आपकी हार्ट की गति तेज़ हो जाएगी। क्यों? क्योंकि आपको भागने के लिए तैयार होना है। आपके हाथ पैरों में खून दौड़ना चालू हो जाएगा, ज़्यादा खून दौड़ेगा जिससे कि आप ज़्यादा तेज़ी के साथ में भाग सको, है ना। आपकी विजन थोड़ी सी, पीपल जो है जो वो आपकी डायलेट हो जाएंगी, जिससे कि आपको ज़्यादा दिखाई दे और साफ और क्लियर दिखाई दे, ठीक है। ये हमारे बॉडी का सेल्फ डिफेंस मैकेनिज्म होता है कि जैसे ही हमें कहीं पर भी कोई खतरा दिखाई देता है, किसी भी प्रकार का खतरा दिखाई देता है, तो हमारी body self defence mechanism activate करती है और एकदम से ये सारी चीज़ें चालू हो जाती है और ये विद इन ए सेकेंड होती है, ठीक है। अगर कोई आपको डांट दे, आप बहुत रिलैक्स होकर बैठे हुए हो, कोई बड़ा अधिकारी, कोई भी व्यक्ति आपको डांट दे तो एक सेकंड के अंदर आपकी हार्ट बीट तेज़ हो जाएगी, आपके रेस्पिरेशन की गति तेज़ हो जाएगी, है ना। ये इतनी जल्दी होता है।
अब आप ऑफिस में हो, आपके बॉस ने आपको डांट दिया, किसी भी बात के ऊपर उसने आपको डांट दिया, आपको सबके सामने उठ पटांग बोल दिया, कुछ भी बोल दिया, चलो बॉस ने बोल दिया, या आप ट्रैफिक में हो, किसी के साथ आपका झगड़ा हो गया, किसी ने आपको कुछ सुना दिया, घर पे हस्बैंड वाइफ के बीच में झगड़ा हो गया, इन सारी चीज़ों में आपके दिमाग के अंदर सेम एक्टिविटी होती है जो कि जंगल के दौरान हुई थी। आपके रेस्पिरेशन तेज होगा, आपका हार्ट बीट एकदम से धक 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 आपका धड़ धड़कने लगेगा, आपके हाथ पैरों में खून दौड़ेगा। अक्सर देखना जब आपको गुस्सा आता है या जब आपके किसी के साथ झगड़ा हो जाता है तो भले ही आप सामने वाले को मत मारो, नहीं मारो, थप्पड़ अप्पड़ मत मारो, लड़ाई झगड़ा नहीं हो, फिर भी आपके ये जो उंगलियां हैं ये पूरी स्वेलिंग आ जाती है, सूज जाते हैं, खून तेज़ी के साथ में दौड़ने लगता है। मतलब हमारे दिमाग में सेम चीज़ हो रही है जो कि झगड़ा करते वक्त थी या फिर जो जंगल में शेर दिखते वक्त थी। मतलब आपकी बॉडी ने आपको झगड़ा करने के लिए या उस सिचुएशन को डील करने के लिए तैयार कर दिया। अब चूंकि आप समाज में रहते हो, आप झगड़ा तो कर नहीं सकते, आप बॉस को उल्टा तो नहीं बोल सकते, तो ऐसी कंडीशन में आपके दिमाग का एक पार्ट बोलता है कि काम रहो, शांत रहो, ठीक है। दिमाग का एक पार्ट बोलता है कि अरे यार चेहरे पे स्माइल बना के रखो, बॉस से ऊटपटांग शब्द नहीं बोलना है, गुस्सा नहीं करना है, कोई एक्सप्लेनेशन, कोई किसी भी प्रकार का कोई एक्सप्लेनेशन नहीं देना है, शांत रहना है। दिमाग का एक पार्ट आपको ये बोलता है। दिमाग का दूसरा पार्ट सेल्फ डिफेंस मैकेनिज्म में एक्टिवेट हो जाता है कि झगड़ा हो रहा है, तैयार रहो, फिजिकल फाइट देनी है, झगड़ा करना है, हाथ पैरों में खून तेज जा रहा है, हार्ट की गति तेज हो रही है, रेस्पिरेशन तेज हो गया है, प्यूपिल डायलेट हो गई है, रोंगटे खड़े हो गए, सब कुछ हो गया है, लेकिन दिमाग का एक पार्ट बोल रहा है काम रहो। जब ये वाली सिचुएशन, सेम सिचुएशन आपके दिमाग में बार बार होती है, आपकी बॉडी एक तरीके से खिंचती है, एक हिस्सा बोलता है कि ये कर, दूसरा हिस्सा बोलता है ये कर, अब आपकी बॉडी खिंच रही है अंदर से, तब आपकी बॉडी में बीमारियां होना चालू हो जाती हैं। जिन लोगों को भी बार बार इस प्रकार की सिचुएशन आती है तो ऐसे लोगों को क्या होगा, सर्वाइकल पेन बहुत ज़्यादा होते हैं। सर्वाइकल पेन का मतलब क्या है कि आप स्टिफ करके खड़े हुए हो। सर्वाइकल पेन, ये जो गर्दन का दर्द हो रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ एक तरीके का कि आपको किसी ने डांटा, आप ऊपर से काम बने हुए हो लेकिन आपकी गर्दन अकड़ गई, आप गुस्सा कंट्रोल कर रहे हो, ये मैंने गुस्सा कंट्रोल किया तो मेरी ये सर्वाइकल ये अकड़ गई। अब ये कंटिन्यूस होगा तो क्या होगा, ये सर्वाइकल यहाँ की जो वर्टिब्रल कॉलम है उनमें किसी ना किसी प्रकार का डिफेक्ट आएगा। ऐसे लोग जिनके ऊपर प्रेशर बहुत ज़्यादा रहता है, किसी भी प्रकार का प्रेशर है कि घर का प्रेशर है, नौकरी का प्रेशर है, बहनों की शादी का प्रेशर है, जो हमारे फिल्मों वालों ने इतना कर दिया है, बहनों की शादी का प्रेशर, मुझे आज तक समझ में नहीं आया बहनों की शादी का क्या प्रेशर होता है। एजुकेशन कराओ, शादी अपने आप हो जाएगी जब होनी होगी तो, लेकिन चलो छोड़ो, उसके बारे में नहीं पढ़ते हैं, ठीक है। ये जो जिस प्रकार के प्रेशर रहते हैं, जिनको ऐसा लगता है कि हम बहुत दबे हुए हैं प्रेशर में, ऐसे लोगों को कमर की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है, रीढ़ की हड्डी की प्रॉब्लम ज़्यादा होती है। कहते हैं ना कि उस आदमी में रीढ़ की हड्डी नहीं है, वो मतलब ही यही है, है ना, कि उस व्यक्ति का स्पाइनल कॉर्ड वीक है। ऐसे लोगों को लंबर पेन होना, कमर दर्द होना, कमर में अलग अलग प्रकार की प्रॉब्लम का हो जाना काफ़ी ज़्यादा होता है।
ठीक है, आँखों की प्रॉब्लम, जिन लोगों को गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है उनको आँखों की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाती है कि सेम चीज़ हो रही है ना, दिमाग का एक हिस्सा बोल रहा है कि नहीं काम रहो, चेहरे पे स्माइल रखो, आँखें रिलैक्स रखो, और वहीं दिमाग का एक हिस्सा बोल रहा है कि प्यूपिल को डायलेट करो, बिल्कुल साफ साफ देखो, खतरे को पहचानो और भागो। अब ये दिमाग में आधा आधा खिसी खिसी चल रही है कि यार एक हिस्सा ये बोल रहा है, एक हिस्सा ये बोल रहा है, तो अल्टीमेटली क्या होगा कि आपका आँखें कमज़ोर होने लगेंगी। एस्थमा एक प्रॉब्लम होती है, सांस नहीं आना, दम घुटना। आपने बहुत सारी फिल्मों में देखा होगा, कई जगह पे फिल्म्स में ऐसा आता है कि जब कोई बहुत ही बुरी सिचुएशन हो जाती है, है ना, कोई आपको परेशान करता है, कोई आपको बुली करता है, तो व्यक्ति को एस्थमेटिक अटैक ज़्यादा आते हैं। सामने वाला व्यक्ति ने आपको झगड़ा किया, आपको मारा, आपको किसी भी प्रकार से बुरा भला बोला, तो उस घबराहट की वजह से आपका जो लंग्स है प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर पाते, आपको एस्थमेटिक अटैक आने लगते हैं। अगर हम बड़ी-बड़ी बीमारियों की बात करें, थायराइड की बात कर लेते हैं, प्रॉप केवल और केवल स्ट्रेस के कारण होने वाली बीमारी है। बहुत ही कम ऐसा होता है कि कोई डिसऑर्डर बचपन से हो और फिर उस व्यक्ति को थायराइड हो जाए। ब्लड प्रेशर का होना, ब्लड प्रेशर पुराने समय में 60-70 साल लोगों की बीमारी मानी जाती थी कि जो व्यक्ति 60-70 साल की उम्र पार कर गया है ना, उसको ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम होती है। आजकल 30 साल में, 35 साल में लोगों को ब्लड प्रेशर की दवाइयाँ खानी पड़ रही हैं। तो ये बीमारियाँ क्यों हो रही हैं? क्योंकि अननेसेसरी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस कर रखा है। अब ये सारी चीज़ें मैंने आपको क्यों बताई, इन सबको आप डील कैसे करोगे? डील करने का तरीका होता है मेडिटेशन। जिस मेडिटेशन की मैं बात करती हूँ, डेफिनेटली रिलीजियस होना, भगवान के प्रति श्रद्धा रखना, भगवान का नाम जाप करना और व्हाटएवर जो कुछ भी आपकी श्रद्धा है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो भी करना चाहिए, मैं उसके विरोध में बिल्कुल नहीं हूँ। लेकिन जिस मेडिटेशन की मैं आप लोगों को बार बार बात करती हूँ कि करना चाहिए, उस मेडिटेशन का उद्देश्य है कि आपके दिमाग में ये जो कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है ना, उसको सॉल्व करो। कि आपका दिमाग एक तरफ हिस्सा यहाँ भग रहा है, दूसरा हिस्सा यहाँ भग रहा है और आपकी बॉडी बीच में से खिंच रही है प्रॉपर तरीके से, उसको थोड़ा सा सॉल्व करो, उस टेंशन को ख़त्म करो, जिससे आपकी बॉडी रिलैक्स हो। बॉडी रिलैक्स हो तो कम से कम जो बॉडी में होने वाली बीमारियाँ हैं वो नहीं हो। इसका और एक मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ कि आपको रिलैक्स करने का मतलब क्या है। मान लो आप पढ़ाई कर रहे हो, ठीक है, अब आपका दिमाग का एक हिस्सा बोलता है कि यार खेलने जाना है, खेलने जाना है, गेम खेलना है, क्रिकेट खेलने जाना है, नहीं करना पढ़ाई। दिमाग का दूसरा हिस्सा बोलता है बेटा एग्ज़ाम है, पढ़ाई कर ले, ठीक है। एक हिस्सा बोल रहा है खेलने जाना है, दूसरा हिस्सा बोल रहा है पढ़ाई कर ले। अब इस सिचुएशन में यदि आप आराम से बैठ के अपने दोनों दिमाग के हिस्सों को सुनो और फिर एक कंक्लूजन निकालो कि अभी मैं 2 घंटे पढ़ाई करूंगा, उसके बाद मैं 1 घंटे के लिए खेलने जाऊंगा, और फिर दिमाग के दोनों हिस्से बोलते हैं yes very good, correct decision.
ये होता है मेडिटेशन करने से, ठीक है। आपको यदि कोई काम करना है, मान लो आप कोई जॉब कर रहे हो, उस जॉब में आप खुश नहीं हो और आप अपनी जॉब चेंज करना चाहते हो, अब यदि उसी जॉब को आप मरते लड़ते पिटते पिटते करते रहो तो वह स्ट्रेस पैदा करता है। लेकिन यदि आप मेडिटेशन करो, अपनी प्रॉब्लम के बारे में सोचो और फिर उसका सोल्यूशन निकालने की कोशिश करो कि मैं अभी इस जॉब में हूँ, अगर मैं एक्स वाई जेड कोर्स कर लूँ, अपने आप को थोड़ा सा अपग्रेड कर लूँ, तो फिर मैं एक साल के बाद इस जॉब को छोड़ के अपनी पसंदीदा जॉब कर सकता हूँ। या फिर एक साल में मैं इतना आ, सेविंग कर लूँ जिससे कि मैं फ़लानी फ़लानी जॉब या फ़लाना कुछ भी एक्स वाई जेड जो मैं करना चाहता हूँ उसको मैं कर सकता हूँ। ये दोनों चीज़ें जब आप रिलैक्स होकर तसल्ली से बैठकर सोचते हो और उसके बाद एक कंक्लूजन पर आते हो, यही मेडिटेशन का उद्देश्य होता है। हेल्थ के लिए मेडिटेशन यही वाला इंपॉर्टेंट है। भगवान के लिए मेडिटेशन करना एक डिफरेंट चीज़ है, वो एक अलग टॉपिक है, उसके बारे में मैं यहाँ पर बात नहीं करूँगी, वो भी ज़रूरी है, मैं उसके विरोध में बिल्कुल नहीं हूँ, लेकिन वो एक डिफरेंट टॉपिक है। मैं आप लोगों को सिर्फ इतना बोल रही हूँ, अपने मन में उठने वाले जो विचार हैं नेगेटिव पॉजिटिव, उनको कामली देखो, थोड़ा सा ऑब्जर्व करो, उस सिचुएशन को ज़्यादा बेहतर तरीके से कैसे डील कर सकते हैं उस आंसर को ढूंढने का प्रयास करो, और जब वो आंसर मिल जाए उस आंसर के ऊपर काम करना चालू करो, ठीक है। अगर आप ये करोगे तो आपकी बहुत सारी लाइफ की प्रॉब्लम ठीक हो जाएंगी। अननेसेसरी का कभी सिर दर्द, कभी कमर दर्द, कभी घुटने दर्द, कभी मन नहीं लगना, कभी भूख नहीं लगना, ये सारी जो बिना मतलब की साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है। बिना मतलब की इसलिए बोल रही हूँ कि ये कोई कारण ही नहीं होता, ठीक है, कोई बीमारी ही नहीं है, केवल अननेसेसरी का एक साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर बना रखे हैं जो कि बिना कारण के जो अब डेली रोज़मर्रा की डेली लाइफ के जो स्ट्रेस हैं उसकी वजह से हो रहा है। एक चीज़ और लास्ट में मैं क्लियर कर दूं, इस गलतफहमी में कभी मत रहना कि आपको किसी चीज़ का स्ट्रेस है। कई लोग बोलेंगे ना कि मुझे जॉब का स्ट्रेस है या फिर मुझे फैमिली का स्ट्रेस है, मेरी फैमिली में ऐसी प्रॉब्लम है इसलिए मुझे स्ट्रेस है। ऐसा कभी नहीं होता। आपको स्ट्रेस लेने की आदत है इसलिए आपके साथ ऐसा हो रहा है। क्यों? क्योंकि लाइफ में प्रॉब्लम्स कभी ख़त्म नहीं होंगी। आप नौकरी में हो तो भी आप परेशान रहोगे, नौकरी नहीं होगी तो भी परेशान रहोगे, नौकरी में प्रमोशन हो जाएगा तो और दूसरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाएंगी तो और दूसरी परेशानी आ जाएंगी, नौकरी से निकाल दिए जाओगे, फायर हो जाओगे तो भी दूसरी परेशानी आ जाएंगी, नई नौकरी ज्वाइन करोगे तो भी रहेंगी, बेरोज़गार हो तो भी परेशान हो, नौकरी में हो तो भी परेशान हो। तो स्ट्रेस लेना, टेंशन लेना, किसी प्रकार के डिप्रेशन में रहना, ये मानसिक बीमारियाँ होती हैं जो कि मेडिटेशन ना करने के कारण होती हैं। तो मेडिटेशन को अपनी लाइफ में ऐड करो, किया करो मेडिटेशन, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। भगवान के लिए आपको कितना फ़ायदा होगा वो एक डिफरेंट टॉपिक है, लेकिन आपकी हेल्थ वाइज आपको बहुत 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 ज़्यादा फ़ायदा होगा।
चलिए आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। और लर्निंग आयुर्वेद पर मैंने फिर से आपको आयुर्वेद के बेसिक कॉन्सेप्ट सिखाना चालू कर दिया है। प्लीज़ लर्निंग आयुर्वेद चैनल को सब्सक्राइब करो, वहाँ पर थोड़े से व्यूज़ दे दिया करो। व्यूज़ ही नहीं देते हो, मैं ऐसे जानकारी देती हूँ उस पर व्यूज़ आ जाते हैं, सेक्सुअल टॉपिक पे व्यूज़ दे देते हो, और जो बेसिक आपको आयुर्वेद समझा रही हूँ वहाँ पे आप व्यूज़ नहीं देते, गलत काम। प्लीज़ उसको भी जाके सब्सक्राइब करो, वहाँ के वीडियोज़ देखा करो। Learning Ayurveda with doctor Neha Joshi, और ये वाला जो चैनल है doctor Neha Joshi care clinic, please दोनों को सब्सक्राइब करो। और यूट्यूब पर भी पुराने वीडियोज़ हैं जो वापस अच्छे अच्छे वीडियो हैं, शॉर्ट वीडियोज़ हैं जो अपलोड हो रहे हैं फेसबुक पर, सॉरी, तो प्लीज़ वहाँ जाकर भी देख सकते हो। चलो बाय बाय।